सबी दोस्तों को नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सफलता है इत्परेस ओनलाइन क्लासेस में दोस्तों आज के क्लासेस में आप लोग लें 59 नमर स्वाल नहीं के फ्रेक्शन चिप्टर से 59 सवाल को आगे बढ़ाऊंगा तो 59 नमर स्वाल के अगर हम बात करें तो कुस्टन आपकी स्क्रीन पर है देखिए हाँ एक बात और जो लोग नहीं जुड़ेंगे चैनल सस्क्राइब कर ले ना बेला कंद बाद ना तो जब जब मैं बीडियो डालूंगा आपको नोटिफिशन मिल लाएगे तो कुस्टन द पुस्टन को बता रहा हूं अगर आप नहीं देखें तो डिस्क्रीप्शन में लिंक रहता है पिछला वीडियो देखना हो तो बहुते देख सकते हैं देखो 59 नमर स्वाल में क्या बोला गया है कि बोला गया कि भीद्क्रम अब सबसे पहले यह व्यूत्क्रम होता क्या है का मतलब होता है उल्टा व्यूत्करम का मतलब क्या होता है उल्टा यह याद रखेंगे अब उल्टा कैसे निकलेगा इसको भी मैं समझा देता हूँ आपको जैसे कि अगर मान लिया जाए पी बटा क्यू का अगर उल्टा करना हो तो हो जागा क्यू बटा पी ठेक है यह इसका व्यूत्क्रम हुआ ठेक वह चीज बताना है तो यहाँ पर कुस्टन में क्या कहा है द कि व्यूत्क्रम का योग करना व्यूत्क्रम का फिर उसका व्यूत्क्रम बताना है अंसर आपको देखे सबसे पहले इसका योग कर लो कितना हो जाएगा लेकिन हाँ इसका व्यूत्क्रम कर लो पहले इसका व्यूत्क्रम करना होगा तो पलट जागा ना पंच बटा तीन हो तरह का कोशन को ऐसे बनाया जाएगा है ना सान ट्रेकर चलिये उनसाट होगिए अगला कोशन देखते हैं 60 देखे 60 नमर्स वाल भी असान काता है काता है कि दो भिन्नों का अंतर 12 पुर्णांक 7 बटा 24 है यदि बड़ा भिन 16 पुर्णांक 5 बटा 12 है तो छोटा भिन क्या होगा ठीक है तो इस तरह के कोशन को कैसे बनाएंगे सबसे पहली बात क्या बोला है दो भिन्नों का अंतर अंतर का मतलब होता है मैनस ठीक है मैनस करना होगा अब कहता है 12 पुर्णांक 7 बटा 24 है दो भिन्नों का अंतर और बड़ा भिन बोला है तो हम 16 पुर्णांक 5 बटे 12 पहले बड़ा को लिख लिए बड़ा भिन को उसके बाद कहता है अंतर अगर बोल तो हम क्या करते हैं इसको बारा पुर्णांग साथ बटे 24 को मैनस करते हैं तो हमको अपने मिल जाएगा अंसर छोटा बिन अब दोको 12 और 24 कैल्सम क्या हो जाएगा तो चौबिस 12 और 24 तो हाँ सबसे पहले बात यहाँ पर एक चीज बताता हूँ यह 16 और 12 है ना यह साइड में है आप क्या करना इसी को मैनस कर लेना 16 में 12 जाएगा तो क्या बचेगा चार को साइड में लिख लेना ठीक है और उसके 12 और 24 कैल्सम लेना क्या हो जाएगा 24 बारा दूना 24 तो चार पूर्ना एक बटा आट आठर हो जाएका तेको मैं आपको समझाने के लिए चार क्या घंड़नेक्स तो किसे करना वह बताता हूं ठेक है अगर आपको इसको व्हाइमत्सम छोड़नाज में करना लेना2 कैंसे करो देकिन अगर समाह है तो थोढ़ा चल जानाँ ठीक थो पांस दूना 10 तो दस होजाएगा एकाशाबिस तो साथ होजाएगा टीन यहनिकी तीन अठी चौभीस यहनिकी एक बटा चार प्रंग बटा आ रहा है यहाँ पर हम डाल शौट जबता था ठीक है तो चलिए 60 नमर सवाल भी बहुत ही आसानी समपताधिये कुस्टन एक सट देखते हैं क्या काता है 61 में 61 नमबर देखते हैं देखिए 61 सवाल काता है कि दो भिन्नों का गुननफल 14 बटा 15 है तता उनका भागफल 35 बटा 24 है इन में से बड़ी भिन है ठीक है ध्याँ देखो जब इस तरह का कुस्टन आजाए यह कुस्टन बहुत असा दो भिन्नों का गुननफल 14 बटा 15 है ठीक है अब आगे बढ़ हो कता उनका भागफल 35 बटा 24 है भागफल का मतला भाग देना एक सब्टे वाय का मान हो रहा है 35 बटा 24 ठीक है यह आपको इतना सोच लेना अब देख लो दिहान से यहां से कोई एक मान निकाल लेना इस जग हो गया और 24 हो गया तो वाय बरावर निकाल ले तो 24 ठीक है अगर आप फिर से क्रॉसमेंटेस करो तो यह आगा 35 देख लो और 24 अब क्या करना इस वाय वाले मान को इस पर रख देना यहां पर तुरत बन जाएगा देखो एक्स गुना अब यह 24 ठीक को वाय के जगा पर 25 ठीक है अब 714820 14 24 कट किया अब क्या करो देखो एक्स गुना एक्स क्या होगा एक्स इभंध सोऑ ali आप बराबर आपो क्रोस मल्टिपिक्सन कर दो ठीक है तो क्या काँए ध्यास देखलो आपको थोड़ा एक इस्तिप बढ़ा देता हो समझेंगे जाएगा सिस्काइब बारतिया 36 इधार रहे के गुना चछतिस अब बराबर चाहां सत्य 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 उंचास ठीश हमको x square निकालना है तो क्या होगा 49 बटा 36 अब दोको यह square है अगर उस पर जैगत क्या चड़ेगा रूट चड़ जाएगा यानिकि 49 बटा 36 यानिकि यानिकि यहां पर एक्स बराबर किया है तो साथ बटा यहां पर 6 होगा क्योंकि 36 का भी तो वर्गमुल यह पूरे में रूट है याद रखना ठीक है तो बजाएगा साथ बटा अच्छा है आपका दू नंबर आमसर दिया है तो ऐसे बना सकते हैं प्रोसे से बता है इसलिए तो यहां पर लंबा हुआ अगर आप शॉटकोट बनाओगे तो यहीं पर सोच सकते हो सत्यस्ते उन्चास गुना एक साथ स्क्राइब हो इसका मतलब जब भी देखो जब भी यहां पर दो को गुना पर है तो बर्गमुल तो निकले गा ही तो साथ दो गो साथ में तो एक सा सबसे बड़ा भीन को सबसे छोटा भीन से भाग देने पर साथ बटा छौप राप्त होता है जो की बीच वाला भीन से एक बटा तीन अधिक है यह भीन होगा अब जब इस तरह की बात किया तो आपको वह ऑप्सन दिया हुआ है और अगर हम ऑप्सन की बात करें हम इसको बाया उप्सन करेंगे तो ज्यादा अच्छ लेकिन अगर हम योग उतना करने जाएंगे तो बहुत समय लग जाएगा एक काम करते हैं बीच वाला लाइन को प्रूड करते हैं कता कि सबसे बड़ा भिन को सबसे छोटा भिन से भाग देने पर साथ बटा छौप राप्त होता है अब देखो सबसे बड़ा भिन कौन है इ अब कहता है सबसे बड़ा भिन को सबसे छोटा भिन से भाग देने पर साथ बटा छौप राप्त होता है हमको भाग देना और सबसे छोटा भिन सबसे छोटा भिन कौन होता है पता लगाते चार दुना आठ हो रहा है यहां पर और तीन तिया नो हो रहा है तो यह छोटा हो बारा दुना चाविस सत्याएका तो छोटा मेरा यह हो रहा है थेक और क्रॉस गुणा से आप इसा पर नहीं समझ रहे हैं तो बेसिक से देखें पूरा आपको समझ में जाएगा इनिका शुरू से देखें अब देखें हम क्या करते हैं साथ बटे बारे से इसको भाग देते ह इसको गुना कर लो इस तो नो इसा जआते तो 3 अठे यह फिर यह कट आ सकते था तीन चोक बारा चार दुना आठ आठ बटा साथ मिला और हमको क्या मिलना चाहिए था साथ बटा च्छों नॉट एक्वल टो साथ बटा च्छों नहीं मिला ना इसका मतलब यह में रहां सकता ठीक है यह सोचना होता है देखिए फिर से दो नम्मार ऑप्षन कि अगर पर हम बात करें दूसरा option अपकी आपको समझ में आजाएगा अगर आप नहीं समझे इस चीज़ को तो समझेगा दूसरा option क्या कहता है कि इस साथ बटा नहीं से भाग देने पर साथ बटा चौप राप्त होता है तो बड़ा भीन पर राप्त कर लो सत चक बेयालेश आठ और आठ तिया चौबिस बड़ा कौन वा अठ तैस बला हुआ इसका मतलब साथ बटे आठ को भाग देना है सबसे छोटा बिन सबसे छोटा बिन कौन है इस पर यह पता लगाते है छो सते बेयालीस आठ पंचे चालिस तो यह बड़ा चोटा हो रहा है इसको अठा दू पा होगा बड़ावला पले लिख लिए लिवाले दूसरा सा adhere सोंय से डूसरे हुआ करना है करना तया बोड़ा लिखी शॉलों बड़ा होँ अप लोग देख लेना इसको अभीलोे भाग देते हैं अगर हम मैं भाग देंगे अन्ग अगिसा तो यह बाट ता यो साथ लिख सकते हैं अब दोगो यहां पर चार दुना आठ क्या निकलेगा साथ बटा छो हमको साथ बटा छो मिला और क्या बोलाता कि बड़ा भीन को छोटा भीन से भाग देने पर साथ बटा छो प्राप्त होता है हो गया प्राप्त आगे बढ़ो करता है कि जो की बीच वाल सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो इस तरह के कुशन में सोचेंगे नहीं तो आपको बहुत समय लगेगा इस तरह के कुशन को असानी से आप बना सकते हैं चलिए अगला कुशन देखते हैं 63 नमर स्वाल क्या कहता है कि एक बटा चार एवं एक बटा साथ के योग में से कौन सी भीन घटाई जाए कि तीनों भीनों का आउसत एक बटा एकी सोजा बहुत अच्छा कुशन है और बह और आपको क्या करना सबसे पहले कौन सी भीन घटाई जाए तो यहाँ पर मिस्टिक क्या होता है स्टुडेंट से वह भीन को एक्स बटा वाय मान लेता है वह भीन को एक्स बटा वाय नहीं मानना है आपको भीन को मानना है एक्स भीन को क्या मानना एक्स यह मानना ठीक है औ अब क्या करना इसी को फॉलो करो अंसर है क्योंकि एक्स का मान जब भी देगा वह बटे में देगा क्योंकि हमारा साथ यहां पर एक बटा चार हो रहा है और पलास हो रहा है एक बटा साथ ठीक है तो कहता है कि एक बटा चार हो एक साथ की योग तो योग कर दिये दूनों को तो यहां पर याद रखना कि जब भी आउसत बोला है तो तीन गुना कर देना और किया उस्त को जोड किले संग मिला है अब यहांसे कटा लो सथे एक बटा 7 खाए अगर हम इसको बना लें अच्छे से देखो एक बटा बट साथ बाद यहीं पर काट सकते थे और एक बटा 4 अंसर बोल सकती है क्योंकि अब गलतिया नहीं करना है एकस बटे वाई नहीं मानना A. अग्स मान के चलना अपने बिन मेरा फ्रेक्शन में आएगा और यह भी नहीं होती है ठीक है एक्स को मान लिया तो वह भी नहीं होती है 63 नमर बन गया चलिए अगला कोशन 64 देखते हैं देखिए 64 नमर स्वाल भी बहुत अच्छा कोशन है और इस तरह के कोशन आपको बनाना पड़ेगा सोटकॉट कैसी वह मैं सिखाता हूँ कता कि वह सबसे छोटी भीन छोटा भीन जो पांच पुर्णांग 3 बटा 4 समझेगा बात को क्या बोल रहा है पांच पुर्णांग 3 बटा चार चार पूर्णांग 4 बटा 5 साथ पुर्णांग 3 बटा 8 तथा नौपुर्णांग एक बटा दो, ठेक, नौपुर्णांग एक बटा दो, कि योग में जोड देने से एक पूर्ण संख्या बना देती है, ठेक है, योग में से जोड कर, यानि कि इसका योग निकालना होगा, और योग अगर हम करेंगे तो वो पूर्ण संख्या बना द आपका हो सकता है पुर्णांग में कैसे है देखो इसको सॉल्व करने की तरीका सीखो बले आप क्या अगर ना जितने ही साइड में है पांच चार साथ नौ सब को जोड़ लो ठेक है तो पांच चार नौ नौ और साथ सुल्ला 29 पर नौ साथ 26 च़बीस और नौ पचीर आप पचेस लिख लिख लेना ठेक है और उसके बाद इस तरह से लैंकी हिक देना उसके बाद चार पंच आठ और दू का इलसेम लेना देको धियान से आठ पंचे 40, 4 में भी 40 है, 2 में भी 40 है, इसका मतलर 0örp 40 होजादाiate, तीक है, उसके बाद यह आ से भाग देना, 4 धंक 40, तो 10 तिया 30, पलस 5, 48 तो 8 चोग 32, पलस 8 पंचे 40 तो 5 तिया 15, पलस 2 से 20, दो 20 तो 20, तो 20, तेक, अब इसको शबी को जोड़ लो, 25 पुर्णाग, पांच दू साथ ठैक और दो एक तीन अर तीन तीन छो तीन नो संतौनबे बटा चालिस हो गया ठैक जहां देखो यह हमारा कोईसा फ्रेक्षन है यह हमारा इंप्रोपर फ्रेक्षन है ठैक है स्टार्टिंग में पढ़ाए थे तो अब यह समझ लो कि इसको दो भार भाग चालिस दुना असी होता है ना दो टाइम में असी सिदशन नब्य दस सत्रह के सत्रह बटा-चालिस ठैक है यहने कि國家॥ में कि पर्चीस अर्ड दो शॉन क्त्रहों स्टा जञए यह मे लां पूर्ण चालिस में 17 बटे चालिस में एक्स जोड़ते हैं तो पूर्ण सेंक्या तो ध्यान से 17 बटे जब भी कोई भी प्रॉपर फ्रिक्षन होगा तो वह एक से कम होता है ठीक है यह हमारे पूर्ण सेंक्या बनेगी अगर हम बराबर एक कर दें तो यानि कि 17 बटे चालिस में क्या जोड़ें एक पूर्ण सेंक्या एक मान लिए अब इसको सॉल्व कर लो यानिकि एक मैना सत्रा बटा चालिस ठीक है चालिस और एक कैलसम क्या हो जागा चालिस ठीक है चालिस मैंना कर लो 40-17 बटा चालिस दसमें साथ जगा तीन लेकिन आपकी लंबा कैल्कुलेशन होगा क्योंकि मुझे आपको सिखाना था अब ध्यान से देख लो आगर आप इसको बनाना चाहते हैं तो जल्दी बाजी बनने का एक ही तरीका है कि आप क्या करना 25 लिखना जब इसको जोड़ोंगे तो पांच दू साथ हो जाएगा और यहां पर दो एक प्रेक्षन हमेशा एक से कम होता है इसका मतलब एक में डारेक्षन को घटा देना 17 बटा 40 अब तो को 40 में 17 घटा हो कितना होगा यह आप मने मन घटा सकते हो 17 यहां पर 10 में 30 साथ 23 बटा 40 और यह तुरत कर सकते हो ठीक है तो प्रैक्टिस रहेगा तो बजल्दी बना पाओगे इसको ठीक तो चलो चौशाट होगी आप 25 देखते हैं देखो बहुत अच्छे डंग से मैं बताने की पूरी कोशिस करता हूं समझना बहुत अच्छा कोशन है जब किसी लाड़के से किसी भिनका देखो जैसे किसी भिनका बोले ना तो आप उसको एक्स मन लेना हम स्टार्टिंग से पढ़ते जा रहे है और कैलकुलेशन करते ज भाग अगर जिसका माइं डेफलेफ है बहुत तेज है तो जैसे भाग बोला ना तो वो समत जाएगा कि 7x बटा 6 अंसर बोल रहा है वो क्यूं तो देखो एक्स गुना यह जब भाक उम गुना बदले तो पलट जाएगा 7x बटा 6 जाएगा ठेक है तो 7x बटा 6 लिख रहे हैं न लिख रहे हैं तो यह चीज़ को हम नहीं लिखेंगे ठेक है हम यहां पर यह समझेंगे कि 6 बटा साथ बताने को कि खा गया चीज़ा ने किसी भी निवर साथ लिखना और गलतिस उसने को चीज़ांव दिया भाग दी भाग दिया इसका मतलब साथ बता जो बटा है विह व्यक्रीं और सही उतर से तेरा बटा सत्तर अधीक प्राप्त किया तेरा बटा सत्तर इसने यह अधीक प्राप्त किया इसने ठीक है और अगर हम इसको बराबर करना होगा तो हम कहेंगे इसको तेरा बटा सत्तर दे दू तो मेरा बराबर हो गया ना दोनों भीन मेरा बराबर हो गया समझ किसका कम कर लिए न्हक्त तो भी तो उनहीं सोच रहे karşı आपकी गलत है या तो आप इसकी कम करहें यद जूद दो इस संक्षप सकतर तो बराबर होगा या तौश का कम कर दो आंसर जाएगा ठेख लिए तो यह वाला है उदहर चले गाए तो मैं तो यहोजागा इनकी सट्तर में चौअ चाह करने खुघ करलंगत है त्म करना करूं कैसे क्लमश को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दोए इसको घटा लो तेरा बटा सट्तर बराबर नौ में च्छाव जागा क्या बजया च्छा तीन नो चार में तीन जागा क्या बज़ेगा तेरा ठेक है यहां इनकि एक्स बटा क्ट गया ना है चाट रहा है सट चरक बे आलिस साद्धहं सत्तर तीन दूना छों पांच दूना दस क्या होगा आप नोस इसको गुना करो क्या होगा पंगच ऐस वर एक्स बट बढ़ाबर तीन वह इंग गया होगा तीन 2 बटा पंगच अंसर होग्या काफी असान है कैलकुलेसं थोड़ा सा हुआ है लेकिन इसको आप जल्दी बाज़ें बना सकते हैं अगर आप इसको भी सो भी आएगा वचाना तेरा बीasto उनचास बरावर माइनस में घटेगा नहीं तो मैंनस में घटेगा तो मैंनस में घटा होगा तो तो देख लो ध्यान से 9 में 6 जाएगा 3 और 4 में 3 जाएगा 1 मैनस 13 बटा 42 बराबर मैनस 13 बटा 70 यह कट जागा यहां पर नहीं कटा ना था अब देखो अब क्या करना यहां पर X था लगा दिए यह कट गया और इसको कटा लो फिर वही चीज़ आ गया अब जितना फास्ट इस जगह की कम को कर सकते हैं उतना ज्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए तो बनने की प्रोसेस दोनों सही है आपको जल्दी बाजिमिस तरह को इसी तरह से बनाएंगे तो बहतर अशुता है लेकिन यहां पर कोर्चन यह बहुत इंपोलेंगे नहीं इस तरह के लिए पूच दिया तो क्या करना है कि हरी से किसी धिन का किसी भीन प्ता नहीं विल्य और साथ वक्सरक्त। करने के लिए ख़ुट करना था यह मेरा सही जय सब्सक्राइब बताओंगा अभी इनके लिए हैं जिनको समझ में इस तरह से आ जाता है ठीक है और इस तरह से सोचना ही पड़ेगा आपको तो आप क्या करना है इसको उस पर ले जाओ, तो क्या हो जाएगा, 7x बटा 9, मैंनस, 9x बटा 7, बराबर, एक काम करो न, आपको 8 बटा एकी सिद्रे रखते हैं, यह 9x बटा 7, और यह उदर ले जाओ, 7x बटा 9, ठीक है, तो इसको साल्व करेंगे, तो अंसर आजाएगा, य मैं अब यह ला दूँगा, पहले देख लो, अगर इस तरह से यह चीज नहीं समझाओगा, बहुत कोई, तो उसको मैं थोड़ा से पीछे जाके फिर से एक बार बताता हूं, लेगिन यही लाओंगा, फिर देखना, एक बार, ठीक है, क्या काता है, हरी से किसी भीन, जब भ कि आपको कंपिटिशन में फास्ट कम करना है, कहा गया, पर अंतु उसने गलती से 7 बटा 9 से भाग दे दिया, क्या बोले भाग देना है, उसी को 7 बटा 9 से, हम क्या बोले ते जब भाग होता है, तो एक्स गुना 9 बटा 7 करते हैं, यह पलटता है, गुना में बदलते हैं, तो क्या हो जाएगा, 9 बटा 7 हो जाएगा, हो जाएगा नहीं, इस कमान, ठीक है, यह आपको पता हो गया, अब क्या काता है, तो जिससे उसका सही उतर से 8 बटा 21 अधीक आया, 8 बटा 21 अधीक आया सही उतर से, सही उतर तो यह था मेरा, और यह तो गलत किया है, भाग में ग गलत और हमको क्या हू रहा है गलत आ तो कितना सही से कितना अधिक अधिका अधीक आ अधीकार आधीक हो आपट आप किसम यहां देनी का मmemberבubon कर नहीं देंगे इस 8x बटा 9 इसको solve करोगे answer जाएगा अब देखो कैसे solve करते हैं यहां पे देखो 8 बटा 21 बराबर 7 और 9 केलशन 63 ले लो 9 7 63 ठीक है अब देख लो 7 9 63 तो 9 9 81 एकसी एकस माइनस 9 7 33 लो 7 31 ठीक है अब इसको घटा लो 8 बटा 21 बराबर 0 8 में 2 जाएगा 6 बटा 300 अब धियान से देखो अब धियान से देखो अब देखो साथ एकस बटा 9 अगर हम इसको उस पर लेगा यहां पे देखो देखो नौ 7 63 साथ नमा 63 तो नमा एकसी ठीक है नौ 7 63 यहां कलात हो गया ठीक है देखो 9 7 63 तो सत्यस्ते उन्चास एकस हो जाएगा ठीक है और इसको खटा लो एकारम नौ 9 10 11 ठीक है और इसका 7 में 4 जाएगा दो बज़ गया, 7 में 4 जाएका, 3, ठीक है, 845 बट्वाथेस, 27, 63, ठीक है, अब देखों क्या होगा, यहाँ एक बच्छा होगा, इधर 3 चल जाओ, इधर 4 चल जाओ, क्या हो जागा, X β 경우 3 but 4 X ug 3 but 4 है अब आगे क्या बोला उसका जहीं उत्तर क्या होगा कोई 3 but 4 आप कानसर नहीं हुआ बाओत बच्चे यहाँ पे गल्दी कर देते 3 but 4 ठीक है तो 3 but 4 आप कानसर हो ही नी सकता है क्योंकि बोला है उसका सहीं उत्तर क्या होगा कि उसे हो जाएगा क्या बढ़ यह साथ बढ़ कर देंगे यह चीज़ आप नहीं करना इस तरह सी इसको बना सकते हैं अगर समझ भी नहीं आया ठीक है तो देखो इसका ट्रीक भी होता है एक्स बटे वाय गुना एक्स बटे साथ एक्स का इसको मैनस एक्स का इसको लेकिन वो ट्रीक भूल जाओगे इसलिए इसी तरह से सीखो ज्यादा अच्छा रहेगा हरी को किसी भी इनका मालूम करने का मतल है और फिर आगे बोला है भाग देने से जैसे साथ बटा नो दिया घ्राइश भाग वह लाग तो आप उसको नो एक्स बटा साथ लिएन को को पलड़ जाता है और इससे से यह अधीका ना तॉप क्या करना आट बटाइकीस आधीका रहा है ना यहां पर भी मैनस लिख सकते कर सकते हूं कि इस से इधीक थो कंग कर दिये कम करेंगे तो ही बराबर इसको इस पर ले आना साथ एक्स नो एक्स बता साथ अब बरावर आट बटा एकिस ठीक है नौ और साथ के लसम ले लेना वही Deli 63 और बरावर हो जागा आपका मैनस में तो यहाँ पर घट के आपका मैनस में आएगा ठीक है तो यहाँ पर उन्चास घटाओगे एक आरम नो जागा दू बचेगा और साथ में चार जागा तीन यानि कि मैनस बटा तीरे सट बराद जो आप कैलकुलेशन में जितना समय लगा पर जागा तो यहाँ आपको कम से कम 30 से 40 पैतालिस जाद पचास सकंड में हो जाएगा अगर इस तरह से करते हो तो और प्रेक्टिस रहेगा ज्यादा तो और अच्छा से बन जागा ठीक चलिए देख लेते हैं देखिए 67 नमर काता है कि यदि एक पैंसिल का एक बटा आड़ बाकी बटा दो भाक पीला तता बाकी का तिन पुर्ण बटा दू शेंटिमेंट निला तो पैंसिल की कुल नमबाय जाता है दूसरी बात यहां से टाइप चैंज हो गया इस तरह इस तरह के को को बाद में लोग देखेंगे इनकी नेक्स्ट पार्ट में और जो लोग नए जूड़ रहे हैं उनको मैं एक बार फिर से बता दा हूं बता दो किसी चैनल पर एक को मैं सॉल्व कर रहा हूं अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और चेंज हो रहा है और कॉमेंट करके जरूर बताएंगे कि आपको कैसा लग रहा है समझ में अगर कुछ ना आए तो भी कॉमेंट करेंगे तो ताकि मैं आपकी हर तरह से हल्प कर सको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी राता है पिछला वीडियो आप देखने के लिए डिस्क्र